आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ चाय पत्ती का एक ऐसा नुस्खा जो आपने ना कभी पहले देखा होगा ना सुना होगा। ये आपके बालों में दोस्तों 100% काम करेगा। सिर्फ तीन हफ्तों के अंदर आपके सफ़ेद बालों को रिवर्स करके उन्हें काला बनाएगा। Hi guys, welcome back to my channel. आ गई हूँ फिर से मैं एक नई वीडियो के साथ, एक अनोखे वीडियो के साथ जो आपके बालों को जड़ों से काला करेगा। आपकी कोई भी उम्र हो, आज से अभी से इसे लगाना शुरू करें। तीन हफ्तों में फ़र्क आपको खुद नज़र आएगा। तो चलिए आज की बढ़िया से वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। पसंद आएगी वीडियो तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले दोस्तों आपको लेना है एक लोहे का बर्तन। आप लोहे की कढ़ाई ले लें, कोई भी वेसल ले लें। लोहे का होगा तो परफेक्ट रिजल्ट मिलेगा, नहीं है तो आप कुछ और भी यूज़ कर सकते हैं। लोहे का बर्तन ले लें, गैस का फ्लेम ऑन कर दें और इसे थोड़ा सा हीट अप करें, थोड़ा सा गर्म करें। इसके बाद हम डालेंगे इसमें आज का मेन इंग्रेडिएंट जो है हमारा, वो है चाय की पत्ती। आप कोई भी चाय की पत्ती ले सकते हैं जो भी आप यूज़ करते हैं। दोबारा से कह रही हूँ, कोई भी चाय पत्ती आप ले सकते हैं जो भी आप घर में नॉर्मली यूज़ करते हैं। तीन चम्मच के बराबर हमें चाय की पत्ती लेना है। सबसे पहले गैस का फ्लेम लो कर दीजिएगा। तीन चम्मच के बराबर हम लेंगे चाय की पत्ती। सेकेंड इंग्रेडिएंट है हमारा आंवला। यहाँ पे मेरे पास सूखे हुए आंवला है, मैं इसे लूँगी। अगर आपके पास ये नहीं है, आंवला पाउडर है तो आप वो भी ले सकते हैं। वही तीन चम्मच के बराबर मैं लूँगी सूखे हुए आंवला। ये रहता है तो ज़्यादा अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा, नहीं है तो आप आंवले का पाउडर ले सकते हैं। और इसके बाद हम लेंगे गुड़हल की पत्तियाँ यानी कि हिबिस्कस फ्लावर। ये भी मेरे पास ड्राइड फॉर्म में है तो आप इसे ले सकते हैं। अगर आपके पास फ्रेश फ्लावर्स हैं तो आप उसे भी सुखा कर ले सकते हैं या फिर ऐसे भी ले सकते हैं। और अगर आपके पास पाउडर है तो आप वो भी ले सकते हैं। ये भी मैंने तीन चम्मच के बराबर लिया है। सारी चीज़ें मैंने थ्री टेबल स्पून के बराबर ली हैं। और इसे हम अब ड्राई रोस्ट करेंगे जब तक ये बिल्कुल अच्छे से ब्लैक नहीं हो जाए। बट आपको गैस का फ्लेम तेज़ करके इन्हें तुरंत से जला नहीं देना है, धीमी आंच पे इन्हें भूनते रहना है जब तक ये काला हो जाए। अप्रॉक्स आपको 10 मिनट इसमें लगेंगे, तो 10 मिनट आराम से आप इसे भूनते रहें अच्छी तरीके से चलाते हुए। आप चाहें तो चाय की पत्ती को अलग से भून सकते हैं या फिर आप आ, साथ में भी भून सकते हैं, इन तीनों चीज़ों को एक साथ भी, जैसा भी आपको सही लगे। सो, मैंने कर दिया है अब वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड, और फास्ट फॉरवर्ड मोड में मैं इसे अच्छी तरीके से भूनूंगी। तब तक मैं आपको बता देती हूँ दोस्तों, इसमें मैंने यूज़ किया है चाय की पत्ती, आंवला और हिबिस्कस फ्लावर। ये तीनों ही चीज़ें हमारे बालों को जड़ों से काला करने में मदद करती हैं। आंवला और हिबिस्कस फ्लावर का यूज़ तो आपने देखा होगा, बट इसमें जब आप चाय की पत्ती मिलाते हैं तो बहुत ही नेचुरल तरीके से आपके बाल काले होते हैं, शाइनी होते हैं, मजबूत बनते हैं। यानी थ्री इन वन आपको फ़ायदे मिलते हैं इसमें। काले भी होंगे बाल, शाइनी भी होंगे, स्ट्रॉन्ग भी होंगे, मजबूत भी होंगे।
तो यहाँ हमारी चीज़ें अच्छी तरीके से भुन चुकी हैं, आप देख सकते हैं। अब हमें क्या करना है, गैस का फ्लेम बंद कर देना है। दोबारा से बता रही हूँ, गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, उसके बाद हम इसमें अपना ऑयल ऐड करेंगे। आप यहाँ पे कोकोनट ऑयल यानी कि नारियल तेल या फिर मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल, दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं। मैं आज यूज़ करने वाली हूँ सरसों का तेल। मैं एक बार नारियल तेल में तेल बनाती हूँ, एक बार सरसों तेल में बनाती हूँ, ताकि दोनों ऑयल की गुडनेस मुझे मिल जाए। तो एक बड़े कप के बराबर मैं यहाँ पे लूँगी सरसों का तेल। और सरसों का तेल गर्मियों में बिल्कुल गर्म नहीं करता है दोस्तों। बहुत लोगों ने मुझे बताया कि सरसों का तेल बिल्कुल भी गर्म नहीं करता है, इसलिए मैंने भी इसमें बनाया और कोई भी दिक्कत नहीं है। आराम से आप सरसों के तेल में इसे बना सकते हैं। नहीं आपको करना है तो आप नारियल तेल में भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। गैस का फ्लेम बंद करने के बाद ही हमें ऑयल को ऐड करना है ताकि ऑयल हमारा जले नहीं। सारी चीज़ों को अच्छे से हमें डिप कर देना है इस ऑयल में और उसके बाद हम इसे ढक कर छोड़ देंगे। सारी चीज़ें अच्छे से डिप हो गई हैं, अब हम इसे ढक देंगे। इस तरह से नेट वाले ढक्कन से आप ढकिएगा ताकि इसमें भाप नहीं बने। और एक घंटे बाद हम इसे चेक करेंगे। एक घंटे बाद हमारा ऑयल बिल्कुल बनके तैयार है। अच्छी तरह से इसमें सारा इन्फ्यूजन हो गया है सारे इंग्रेडिएंट्स का। तेल हमने बिल्कुल भी जलाया नहीं था, आपने ध्यान दिया है। पहले ही मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया था। तो आपको तेल का कलर ब्लैक बिल्कुल नहीं लगेगा। अगर ब्लैक होता है तेल का कलर, it means कि उसे जलाया गया है। चलिए अब हम इसे छान लेते हैं एक छन्नी की हेल्प से। हमेशा ऐसे ऑयल्स को आप ग्लास कंटेनर में ही स्टोर करें और ग्लास कंटेनर में ही रखें। अगर आप छान रहे हैं तो भी कांच के बोल में या कांच के किसी कंटेनर में रखें और स्टोर कर रहे हैं तो भी कांच के कंटेनर में रखें। इससे ऑयल आपका ख़राब नहीं होगा, लंबे समय तक टिका रहेगा। अच्छे से इसे छान लें। और दोस्तों ये तेल आपका 20 से 25 दिन आराम से चल जाएगा। जैसा कि मैंने आपको कहा है कि तीन हफ्ते में आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, तीन हफ्ते में आपको फ़ायदा होगा, तो तीन हफ्ते इसे रेगुलरली आपको यूज़ करना है। ये देखिए ऑयल का कलर आपको काला नहीं दिखेगा, ब्लैक नहीं दिखेगा, क्योंकि मैंने ऑयल को जलाया नहीं है। बट बहुत ही पावरफुल सा बढ़िया सा ऑयल बन के ये तैयार है। इसे मैं अब एक कंटेनर में ट्रांसफ़र कर लूँगी और आराम से आप इसे एक महीने यूज़ कर सकते हैं। अगर आप कोई केमिकल यूज़ नहीं करते हैं, कोई केमिकल हेयर डाई यूज़ नहीं करते हैं, किसी भी तरह का केमिकल यूज़ नहीं करते हैं, तो आपको तीन हफ्तों में गारंटीड रिजल्ट मिलेंगे। आपके सफ़ेद बाल काले होने शुरू हो जाएंगे। जब भी आप इसको लगाएं अपने स्कैल्प में अच्छी तरीके से मसाज करें, सर्कुलर मोशन में मसाज करें। जैसे मैं हेड को अपसाइड डाउन में दिखाती हूँ उस तरह से मसाज करें। जड़ों में जब आप अच्छे से मसाज करेंगे तो आपको बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। बहुत ज़्यादा तेल लगाने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा थोड़ा सा ऑयल लगाएं, बट इसे अच्छी तरीके से मसाज करें पूरे स्कैल्प एरिया में, ताकि आपके स्कैल्प में अच्छी तरह से ये तेल एब्जॉर्ब हो जाए।
अच्छी तरीके से अंदर चला जाए, पेनिट्रेट हो जाए। मैं जब भी ऑयल को लगाती हूँ मैं रात भर के लिए इसे छोड़ देती हूँ, यानी रात को लगाती हूँ, ओवरनाइट ऐसे ही रहने देती हूँ। पिलो पे आप चाहें तो कोई एक्स्ट्रा कवर लगा सकते हैं, कोई पुराना कवर लगा सकते हैं। और नेक्स्ट डे मॉर्निंग में ही शैम्पू करती हूँ, यानी कि सात आठ घंटे बालों में ऑयल रहता है, उसके बाद नेक्स्ट डे ही शैम्पू करती हूँ। इसे ट्राई ज़रूर करिएगा, जब आपको रिजल्ट मिलना शुरू हो जाए तो इसे छोड़िएगा नहीं, क्योंकि ये कोई मैजिक नहीं है दोस्तों, कोई चमत्कार नहीं है कि हमेशा के लिए आपके बाल काले हो जाएंगे। इसे रेगुलरली आपको यूज़ करते रहना है। अगर आपके बाल काले हो जाते हैं उसके बाद भी इसे यूज़ करते रहिए, कोई हार्म नहीं है। सो गाइज़, उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, ये नया सा इनोवेटिव सा ऑयल पसंद आया होगा। आया है तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, स्प्रेड करिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कुछ ऐसी ही बढ़िया सी videos के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.